जानेंगे कैम्फियन होम शेयर को लेकर काफ़ी बड़ी।
लेकिन कमजोरी की तरफ, और वो है can fin homes. कल भी टूटा, आज भी टूटा, क्यों, वजह क्या है, बताने के लिए तैयार है वरुण। वरुण को सब पता है।
<laughs> हाँ नहीं जी पता है, क्योंकि मैंने कॉन कॉल पूरी सुनी।
वरुण क्या हुआ? अच्छा, कौन कौन सुने? अच्छा, मुझे लगा अदरवाइज पता है।
हाँ।
ओके, बताइए।
एक घंटा एक घंटा ग्यारह मिनट की कॉन कॉल थी, साढ़े आठ बजे शुरू हुई थी और इस कॉन कॉल को मैंने पूरा सुना है क्योंकि ये जानने के लिए कि ये मामला कितना बड़ा है।
हाँ हाँ। ओ अच्छा, कितना बड़ा, मुझे लगा कि कैसे हुआ है।
<laughs> कैसे वो वो भी बताया नहीं जी उन्होंने।
अच्छा, वो भी बताया, बताइए।
तो सबसे बड़ी इनफैक्ट जो मैं कॉन कॉल सुन रहा था उसमें लोगों को अमाउंट से ज़्यादा लेना देना नहीं था, ये मामला है क्या और क्यों हुआ, ये सबसे बड़ी दिक्कत की बात थी और सबने यही कंसर्न्स उठाए हैं।
हाँ। हाँ।
देखिए सबसे पहले मैं बता देता हूँ मामला क्या है। तो मामला एक बेसिकली धोखाधड़ी का है और जो धोखा किया है वो बैंक के एम्प्लॉय ने किया है। इनके जो अंबाला ब्रांच है वहाँ पे धोखाधड़ी का मामला सामने आया है, जहाँ पे इस कंपनी के एम्प्लॉय ने करीब साढ़े अड़तीस करोड़ के आसपास की धोखाधड़ी की है। अभी किया क्या है इन्होंने, ये समझना काफ़ी इंपॉर्टेंट था। तो बेसिकली जो डिसबर्समेंट्स होते हैं वो डिसबर्समेंट्स एक्चुअली कुछ फोर्स डिसबर्समेंट जो है इस कंपनी के जो एम्प्लॉय है उसने किए और बेसिकली ये एम्प्लॉय वो था कि जिसके पास साइन करने की अथॉरिटी थी चेक्स पे। अब चेक्स पे साइन करने की अथॉरिटी किसके पास होती है, या तो उस बैंक के मैनेजर के पास होती है, खासकर वही ये सब डिसबर्समेंट पे साइन करते हैं। और उसने ये जो फेक चेक्स है वो बना के जो पूरे पैसे थे साढ़े अड़तीस करोड़ के आसपास के, वो अपने और अपने वाइफ के अकाउंट में ट्रांसफर कर लिए। ये पूरा धोखाधड़ी का मामला था। अगर आप देखेंगे तो इनका अंबाला ब्रांच जो है उसकी कुल पोर्टफोलियो साइज केवल पचासी चौरासी करोड़ के आसपास की है और उसमें से भी जो एसेट्स थे, एसेट बैक डिसबर्समेंट थे, वो केवल चालीस करोड़ के आसपास थे। ये बैंक, ये कंपनी दरअसल करना ये चाहती थी कि एक सेंट्रलाइज्ड डिसबर्समेंट सिस्टम जो है वो ये बनाना चाहते हैं और इसके लिए इन्होंने एक नॉर्मल जांच शुरू की अपने हर एक बैंक, हर एक ब्रांच की, और उसमें दरअसल इनको ये पकड़ में आया कि इस कर्मचारी ने जो फंड्स है वो डिसबर्समेंट के नाम पे अपने और अपने वाइफ के अकाउंट में ट्रांसफर कर लिए हैं। ये मामला हुआ था नवंबर 2021 का और क्योंकि जस्ट फॉर प्रिकॉशन इन्होंने और छः महीने यानी कि अप्रैल 2021 से पूरी जांच की और उसमें अपने सारे ब्रांचेस की भी जांच इन्होंने की, उसमें केवल ये एक चीज़ है जो कि पकड़ में आई है। अब बैंक का ये कहना है कि इसका सीधा असर जो है वो कंपनी के मुनाफे में होगा, इसका एसेट्स पे कोई इंपैक्ट नहीं होगा क्योंकि इससे एसेट्स का कोई रिलेटेड, रिलेशन नहीं है, केवल फेक चेक्स थे जो इन्होंने अपने अकाउंट में डाले। हंड्रेड परसेंट प्रोविजनिंग कंपनी को करनी पड़ेगी। कंपनी ने कहा है कि जिस कर्मचारी ने काम किया है उसको तो गिरफ्तार कर लिया गया है, लेकिन रिकवरी जो है वो इतने जल्दी नहीं होने वाली, तो इस क्वार्टर में कंपनी को प्रोविजनिंग करना होगा और कहीं ना कहीं कंपनी को नुकसान होगा। अब जो मैं सुन रहा था उसमें सबसे बड़ी दिक्कत की बात यह थी कि साढ़े अड़तीस करोड़, एक तो ये कोई बहुत बड़ी अकाउंटिंग एंट्री नहीं थी जिसको पकड़ नहीं पाए आप, तो इतना समय क्यों लगा। दूसरा, ऑडिटर्स क्या कर रहे थे, क्योंकि सबसे बड़ी दिक्कत की बात यही है कि ऑडिटर्स क्यों नहीं पकड़ पाए, और सबका यही सवाल था कि ऑडिटर्स क्या कर रहे थे। कंपनी का कहना है कि जो लोकल ऑडिटर्स है उन्होंने उस ब्रांच का ऑडिट किया था। अब जो भी हो, लगातार फ्रॉड के केसेस जो है कैनफिन होम्स में आते जा रहे हैं।
बिल्कुल, तो दूसरा फ्रॉड का केस I think Canfin के लिए सामने आया है, राजस्थान के में हुआ था और इसलिए आप स्टॉक पर भी गिरावट देख रहे हैं।
हम्म, राजस्थान में इसके पहले हुआ था।
अमाउंट उतना बड़ा नहीं है बट डायरेक्ट हिट होगा प्रॉफिटेबिलिटी पर।